नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की पेशकश खास मुलाकात में। एक बहुत ही प्यारा सा गाना है हिंदी मूवी का, ये पर्वतों के दायरे ये रात का समा, ऐसे में क्यों ना छेड़ दे दो दिलों की दास्तां। अब ये गीत मैंने क्यों गुनगुनाया ये मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन आज जो हमारे बीच हमारे मेहमान है वो डॉक्टर है निकुंज पवार सर। मैं इनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप कार्डियक हॉस्पिटल के सर्वे सर्वा है डायरेक्टर। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर निकुंज पवार जी का।
नमस्कार।
सर मैंने जो गीत गुनगुनाया था उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि डॉक्टर निकुंज पवार की अब तक की जो जर्नी है वो क्या है।
हम लोग जब इंडिया हमने छोड़ा था 1990 में, तो उस वक्त हमारे पास एक सूटकेस था।
जी। जी।
उस सूटकेस में हमारे सर्टिफिकेट्स थे, मैं और मेरे वाइफ दोनों के।
जी।
और हम लोगों को जॉब मिला था मस्कत का जो रॉयल हॉस्पिटल है वहाँ पे। और हम लोग इसी आशा से गए थे कि कुछ अपनी ज़िंदगी बनाएंगे।
जी। डॉक्टरेट के बाद में
हमने या हमने जनरल सर्जरी का एमएस किया था।
जी।
जब मैं वहाँ मस्कत पहुँचा तो मुझे पता चला कि जिस दिन मैंने ज्वाइन किया उस दिन पहला दिन था जब वहाँ पे पहला ओपन हार्ट ऑपरेशन हुआ था उस देश का।
अच्छा।
और मुझे इत्तेफाकन जो पोस्टिंग दी गई थी वो रॉयल हॉस्पिटल जो टर्शरी केयर सेंटर है मस्कत का, ओमान का, वहाँ मिली थी और वो कार्डियक सर्जरी के डिपार्टमेंट में थी।
हम्म।
मेरा एक्सपीरियंस बहुत कम था कार्डियक सर्जरी का, रादर नहीं के बराबर ही था। फिर भी एज ए जनरल सर्जन मैंने हिम्मत करी, उस डिपार्टमेंट में ज्वाइन किए और कुछ साल वहाँ पे काम करने के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि इसमें मुझे एक डिग्री हासिल करना बहुत ज़रूरी है। तो एक पाँच छः साल के बाद मैंने डिपार्टमेंट छोड़ा, मैं वापस इंडिया आया। एक बहुत ही मशहूर हॉस्पिटल कॉलेज है इंडिया का, जिसे हम क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेलोर बोलते हैं।
जी।
ये इसकी एक जो स्पेशलिटी है कि इधर सबसे पहला ओपन हार्ट इंडिया का यहीं हुआ था।
जी।
तो मैंने वहाँ जाके ज्वाइन किया और वहाँ से फिर मैंने तीन साल स्टडी करके, जिसे हम कहते हैं एमसीएच यानी मास्टर ऑफ चिरियोलॉजी, ये डिग्री के मिलती है जब आप सुपर स्पेशलिस्ट बन जाते हैं।
हम्म।
तो ये डिग्री मैंने वहाँ से हासिल करी और खुशकिस्मती ऐसी थी कि पूरे तमिलनाडु जो मेडिकल यूनिवर्सिटी थी उसमें मुझे उस ईयर का मुझे कार्डियक सर्जरी का गोल्ड मेडल मिला।
वाह, बहुत बहुत बधाई सर आपको इसके।
हाँ, थैंक यू। फिर उसके बाद हमारी जर्नी ऐसी रही कि मैंने मस्कत छोड़ा, वापस मस्कत गए, वापस मस्कत छोड़ा, वहाँ से हम न्यूजीलैंड गए, न्यूजीलैंड दो साल गुजारे, वहाँ से ऑस्ट्रेलिया गए, वहाँ ऑस्ट्रेलिया में चार साल गुजारे।
इस वक्त ऐसा था कि जो मेरे को जो हमने जो भी हुनर हासिल करने थे वो हमने सब कर लिए थे।
जी।
अब ऐसा लग रहा था कि आप लौट चले तो अपने वतन।
अपने वतन।
और पेरेंट्स भी कुछ उम्र में आगे चल पड़े थे, उनकी उम्र भी थोड़ी नासाज रहा करती थी,
और आपको मिस भी कर रहे होंगे बहुत।
तो हाँ मिस भी करते थे। तो इससे बस सिलसिला ऐसा बना। और इसमें सबसे बड़ा एक ऐसा था कि मेरे को एक बचपन से, मैंने जब से मेडिकल एमबीबीएस ज्वाइन किया था तब से एक मेरे एक जहन में एक सपना था कि खुद का हॉस्पिटल चाहिए।
जी, एक सपना आपने देखा था।
जी, तो अब ये जो पॉसिबिलिटी थी मुझे ये सिर्फ इंडिया में ही नज़र आ रही थी, जहाँ ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में यहाँ पे मुझे ऐसा नहीं लग पा रहा था कि मैं खुद का हॉस्पिटल इस देश में मैं बना सकूँगा।
जी। कहीं ना कहीं अपने देश के लोगों की सेवा करना, अपने देश के लोगों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करना, ये भी एक ख्याल जहन में रहा होगा।
जी। जी, तो ये सब सोच के मैं वापस आया और यहाँ पे मैंने अपना जो भी हुनर सीखे थे वो शुरू करे और धीरे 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 यहाँ का मैंने जो सम, समझ आई मुझे कि इधर के पेशेंट के जो वातावरण है, यहाँ का जो मेडिकल बैकग्राउंड है, उसमें बहुत से लेक्यूने दिखते थे मुझे और मैं कोशिश करता, बहुत स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट था nagpur में।
जी। जी। स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा।
तो मैंने यही सोच के जो हमने डाला कार्डियन हॉस्पिटल, वो यही सोच के डाला कि जो ये लैक्यूनेस जितने भी जो आ, कमियां मुझे दिख रही थी वो मैं इस हॉस्पिटल में पूरी करूंगा।
जी।
तो हमने यहाँ पे जो हार्ट का है, संपूर्ण हार्ट के लिए है,
जी।
आप एंजियोप्लास्टी चाहें, आप कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स सर्जरीज चाहें, सब करते हैं हम लोग यहाँ पे। और जो हम लोगों की रेगुलर एटमॉस्फेयर है हॉस्पिटल का, वो आ, आके अगर देखेंगे तो हॉस्पिटल जैसा नहीं लगता।
हम्म। ये सर, आपने जो अभी बात कही, मैं उसमें आपको इसलिए रोक रहा हूँ क्योंकि जब से हम आपसे मिले हैं, आपकी मुस्कान ये बहुत सारी चीजें बयां कर देती है कि जब भी पेशेंट आपसे मिलता होगा, रूबरू होता होगा, वो तो समझता है I am in safe hands.
आ, ये ज़रूर पेशेंट्स बताते हैं कि सर आपको देख के बहुत कॉन्फिडेंस आता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो पेशेंट का कॉन्फिडेंस है, यही प्रेरणा थी मेरी कि अगर पेशेंट कॉन्फिडेंट है तो जो आगे मैं अगर हॉस्पिटल डालूं या जो भी मैं पहल करूंगा उसमें भी मुझे उस तरीके का उनका सपोर्ट मिलेगा।
जी। जी। हाँ, और कहीं ना कहीं जब एक हंसते हुए चेहरे से और इतने प्यारे मुस्कान के साथ में जब आप वो पेशेंट को कॉन्फिडेंस देते हैं तो उसके साथ में एक डील करना या उसको ट्रीट करना, मेरे ख्याल से ये भी एक बहुत आसान चीज हो जाती हो क्या?
जी, पेशेंट अगर जैसे पेशेंट क्या चाहता है डॉक्टर से?
जी।
पेशेंट चाहता है कि डॉक्टर का कॉन्फिडेंस उसको मिले।
जी। सही।
हम डॉक्टर भी यही चाहते हैं कि पेशेंट अपना कॉन्फिडेंस हमें दे। अगर पेशेंट हमारे पास आता है और उसके पास अगर ऑपरेशन तक जाने तक के अगर सौ सवाल हैं तो हम लोग भी उतने ही स्ट्रेस्ड आउट रहते हैं ऐसे पेशेंट के लिए।
बट ऑब्वियस है
पर अगर कोई पेशेंट आके सिर्फ हमको बोलता है डॉक्टर साहब अब आपके हाथ में हमने दे दिया है, अब आप बेस्ट करिए, इसके बाद जो हम लोगों के अंदर से निकलता है और जो भी हम पेशेंट के ट्रीटमेंट का प्लान करते हैं, जिस तरीके से भी करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि सबसे बेस्ट वही होता है।
जी।
स्ट्रेस लेवल ऐसे समय बहुत कम रहता है।
जी।
तो मैं यही चाहता हूँ कि जब पेशेंट्स अगर आएँ तो जिस हिसाब से पेशेंट अगर हमसे चाहते हैं कि डॉक्टर से हमको कॉन्फिडेंस आना चाहिए, हम भी ये चाहते हैं कि पेशेंट्स और रिलेटिव्स हमको अपना कॉन्फिडेंस दें।
डॉक्टर साहब, आप कार्डियक सर्जन है। एक जमाना हुआ करता था शायद जब आपकी एज अ एमबीबीएस आपने शुरुआत की होगी, तब ये हार्ट की बीमारियां, हृदय की बीमारियां जो है ये अमीरों की बीमारियां कही जाती थी।
जी।
और आज के दौर में इस बीमारी का कोई ऐसे मायने या कोई ऐसा एक सीमा रेखा नहीं रही। अगर आप देखेंगे तो जुवेनाइल से लेके छोटे बच्चे से लेके तो बड़ी उम्र तक और कोई भी क्लास के हो, मतलब कोई अमीर हो गरीब हो, इसका भेदभाव इस बीमारी ने नहीं रखा हुआ है।
जी।
तो क्या कारण मीमांसा आप इसके पीछे की?
नहीं देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट तो है जो डायग्नोसिस की जो फैसिलिटीज़ हैं, और जो डायग्नोसिस एक ज़माने में सिर्फ बड़े मेट्रोज़ में हुआ करता था, बम्बई, दिल्ली, मद्रास, ऐसे जो जगह हुआ करता था, अब वो लिटरली टीयर थ्री सिटीज़ में भी होता है।
जी। जी।
यानी मैं जैसे जाता हूँ बहुत से टीयर थ्री सिटीज़ में बाईपास करने के लिए, ऑपरेशंस करने के लिए, तो वहाँ पे भी इस तरीके की पूरी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं।
जी।
तो सबसे इम्पोर्टेंट हुआ कि जो पिकअप रेट है उस डिजीज़ का वो बढ़ गया। हर जगह आपको स्पेशलिस्ट मिल गए। जो एक ज़माने में स्पेशलिस्ट आपको किसी ना किसी मेट्रो में जाके ही मिलता था, अब वो आपको टीयर थ्री सिटी में मिल रहा है। तो अगर आपका बच्चा जैसे पैदा होता है और उसको हार्ट की कुछ बीमारी है, तो वहीं से डायग्नोसिस होना चालू हो जाता है उसका।
मतलब आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिसीज जो है वो
इम्प्रूव हो गया है, ट्रेमेंडसली इंप्रूव हो गया है और ग्रास रूट तक पहुंच गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हो गई है।
जी।
और दूसरा जो हमने देखा है कि अमीर और गरीब का अब ये जो फर्क रह गया है, नहीं रहा, क्योंकि जब पहले जो ये टेस्ट रहा करते थे, ये टेस्ट अधिकतर महंगे होते थे, इनकी पहुंच सिर्फ अमीरों को रहती थी, तो डायग्नोसिस भी उन्हीं का होता था।
जी।
अब ये टेस्ट हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अवेलेबल है, तो यकीनन ये जो है और टेस्ट इतने सारे मात्रा में हो रहे हैं कि बहुत सस्ते हो चुके हैं अब, तो हर एक व्यक्ति ये टेस्ट अफोर्ड कर सकता है और उसका वो डायग्नोसिस हो जाता है।
जी। मतलब जितने ज्यादा टेस्ट हो रहे हैं उस ज्यादा तादाद टेस्ट की वजह से ज्यादा मरीज हमारे जो है पकड़ में आ रहे हैं।
पकड़ में आ रहे हैं। जी।
एक चीज कहते हैं हमारे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में या हमारे आम जिंदगी में कि precaution is always better than cure. अब हार्ट डिसीज ना हो या इसको टाला जा सके, इसके भी कुछ अपने रूल्स होंगे या इसके कुछ नियम होंगे, आप क्या गाइड करेंगे?
जी, हार्ट डिजीज़ ना ही हो तो सबसे बेटर है। तो अगर ना हो तो इसकी आपको नींव बचपन से ही रखनी है।
जी।
आप ये नहीं बोल सकते बच्चे को अब तू तीस साल का हो गया, अब तो एक्सरसाइज करना चालू कर। जो एक एटीट्यूड है फिटनेस का, फिटनेस का एटीट्यूड सिर्फ एक्सरसाइज से नहीं होता। फिटनेस का एटीट्यूड आप क्या खा रहे हो, कब सो रहे हो, कब जग रहे हो, कितना देर आप आ, बाकी आ, क्या कहते हैं जिसको स्पोर्टिंग स्पोर्टिंग एक्टिविटी में डाल रहे हो, ये सब एक एक कल्चर है।
एक डिसिप्लिन लाइफ। जी।
अगर एक घर में ये कल्चर रहता है तो बच्चा उस कल्चर से बड़ा होता है। जिस घर में ये कल्चर नहीं रहता, जिस घर में ऐसा रहता है सुबह उठो आ, काम पे जाओ या सुबह उठो बस बाकी कुछ नहीं कर रहे, ऐसे घरों में आप देखते हैं जिस या तो घर में जहाँ पे भाई खाने का कल्चर नहीं है, कुछ भी जो मन में आ रहा सब खाए जा रहे हैं बिना इस पे सोचे समझे, तो आप देखोगे कि जब तीस या पैंतीस साल के होते हैं बच्चे तो इनको इस चीज़ों की तकलीफें चालू हो जाती है।
मतलब कहीं ना कहीं हमें डाइट कंट्रोल भी करना है और एक डिसिप्लिन वे में अगर हम लाइफ जिए तो शायद हम इस चीज को टाल सकते हैं।
जी।
अब मैं यही सवाल को थोड़ा सा अलग तरीके से पूछता हूँ, क्या कारण हो सकते हैं कि जिससे हम हमें हार्ट डिसीज होने की संभावना है आज के दौर की अगर हम बात करें?
जी। आ, आज के दौर में जब मैं तो जैसे वैसे तो सब हम सभी बोलते हैं स्मोकिंग नहीं करिए, वज़न कम करिए, तेल कट मत खाइए, डायबिटीज़ कंट्रोल करिए, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करिए, ये सुन सुन के सुन सुन के मुझे लगता सारी जनता अब थक गई है और उनको ये लगता है कि ये नहीं बताया जाए।
जी।
मैं दो चीज़ ऐसी बताऊंगा जो कंट्रोल में रखना बहुत कठिन है और ये मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, जिसमें नंबर वन ठहरता है स्ट्रेस और नंबर टू रहता है हेरिडिटरी। ये दोनों आपके कंट्रोल में नहीं है। स्ट्रेस कुछ हद तक आप कंट्रोल कर सकते हो। जो लोग देखिए, एक बात आप समझिए, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसको स्ट्रेस नहीं रहता।
सही बात।
हर उम्र में हर व्यक्ति को अपने लेवल का स्ट्रेस रहता है, वो उसे किस तरीके से हैंडल करता है इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आगे वो कितना स्वस्थ जीवन करता है। स्ट्रेस एक ऐसा चीज है जो कंटिन्यूअसली आपके बॉडी का, हम जिसको बोलते हैं इन्फ्लेमेटरी मार्कर बढ़ा के रखता है। जो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स हैं हमारे बॉडी में, ये जब बढ़े रहते हैं तब ये हमारे बॉडी के जो ब्लड वेसल्स हैं उस पर डैमेज करते हैं। तो ये ना होए इसलिए हमको स्ट्रेस कंट्रोल करना पड़ता है। और आज आप देखेंगे कि बहुत तादाद में अलग-अलग स्ट्रेस रिलीफ के प्रोग्राम्स चलते हैं, बहुत सारे बहुत अच्छे-अच्छे साधु विज्ञान लोग हैं जो आपको स्ट्रेस से बचना कैसे या काउंसलिंग के बहुत से तरीके हैं जो आप आप सीखते हो, ऑनलाइन सीखते हो या फिजिकली सीखते हो।
सॉर्ट ऑफ मेंटल काउंसलिंग का जो प्रोसेस
तो मैं समझता हूँ कि जो आपको सूटेड है, कुछ लोगों को आ, सबसे इंपॉर्टेंट मैंने देखा है कि हॉबीज नहीं है लोगों की यहाँ पे।
जी।
सुबह उठते हैं, काम पे जाते हैं, वापस आते हैं, खाना खाते हैं, टीवी देखते हैं, सो जाते हैं। ये अधिकतर लोगों की दिनचर्या है। सबसे बेहतर स्ट्रेस रिलीज होता है हॉबी से। और हॉबी ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती तू गाना गा रहा है तो मैं भी गाना गाऊंगा, नहीं, आप चाहिए, आप जानिए कि आप में क्या हुनर है जो आप आगे उसको डेवलप कर सकते हो। कोई पेंटर हो सकता है, कोई खाने में माहिर हो सकता है, कोई तबला बजा सकता है, तो कोई किसी को बस जॉगिंग और वॉकिंग और एक्सरसाइज में ही रुचि हो। जिसको जिस तरीके की हॉबी की रुचि है, मैं समझता हूँ उसने उसमें आगे जाना चाहिए। और अगर उस हॉबी के लिए कुछ आधा एक घंटा अपना दिन का दिया गया तो जितना स्ट्रेस रिलीज उससे होता है उतना ज़्यादा स्ट्रेस रिलीज मुझे नहीं लगता और कोई चीज़ से होगा।
बिल्कुल सही बात कही सर आपने, और यही वजह थी कि मैंने आपके इंटरव्यू की शुरुआत जो की थी वो एक गीत को गुनगुना के की थी और उसमें मैंने दिल का भी नाम लिया था।
जी।
आप दिल के डॉक्टर तो हैं ही, लेकिन आपने भी एक हॉबी पाल के रखी हुई है। आप बहुत अच्छे एक गायक भी हैं, गुनगुनाते भी हैं और कोविड काल में स्पेशली आपने अपने फेसबुक चैनल के माध्यम से अपने इस हॉबीज को काफी आपने संजोया भी है। तो क्या हमारे दर्शक आपसे कुछ दो पंक्तियां आपकी मनपसंद गाने की सुन,
आज तो शायद ही मैं गा पाऊंगा क्योंकि चार चार दिन से थोड़ा गला ख़राब है।
जिस जैसा भी हो सर, कोई बात नहीं, हम
और इसके बारे में ज़रूर एक चीज़ बताना चाहूँगा मैं।
जी जी जी
तो हाल ही में हमने, हाल में तो नहीं, एक साल डेढ़ साल हो गया अब, बारह सेशंस हो चुके हैं।
जी जी जी।
कार्डियन हॉस्पिटल से हमने एक प्रोग्राम चालू किया है जिसको हम बोलते हैं म्यूज़िक मेडिसिन स्टूडियो।
वाह।
ये म्यूज़िक मेडिसिन स्टूडियो का मतलब है कि जो हमारे वहाँ पे उस वक्त हम महीने में एक बार करते हैं, जो भी पेशेंट या उनके रिलेटिव्स हैं हम उनको ऊपर बुलाते हैं और वहाँ से हम लोग ये गाना, आ, मैं और मेरे कुछ साथी हैं, जैसे मैंने एक ग्रुप चालू किया है जिसका नाम है स्वर डॉक्स।
वाह।
इसमें खास तौर से डॉक्टर्स हैं जिनको स्वर है, जो गा सकते हैं। मैं उनमें से चार या पांच डॉक्टर्स को इनवाइट करता हूँ और हम लोग मिलके एक सवा घंटे का प्रोग्राम करते हैं। तो इससे पाया गया है, जैसे हम जब पेशेंट से पूछते हैं तो सब पेशेंट्स का एक ही बोलना है कि उतने देर हमको बिल्कुल भी नहीं ध्यान था कि हमारे साथ क्या हुआ था। तो जो उनका जो आ, मन बेचैन रहता है वो बेचैनी उनकी चली जाती है। और अभी किसी ने मुझे ये आर्टिकल फॉरवर्ड किए हैं, दो दो जनों ने और आर्टिकल फॉरवर्ड करे हैं, जिसमें एक चाइना से स्टडी है जो ये बताती है कि दो ग्रुप ऑफ पेशेंट्स, जिसमें से एक ग्रुप को गाना म्यूज़िक सुनाई गई, एक को नहीं सुनाई गई। जिस ग्रुप को म्यूज़िक सुनाई गई उस ग्रुप के रिकवरी बहुत बेटर थी और जिस ग्रुप ने म्यूज़िक नहीं सुनी उस ग्रुप की रिकवरी लेट हुई।
लेट
तो गाने का जो महत्व है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और <clears throat> मेरा एक क्या कहते हैं, बायो कहते हैं आजकल व्हाट्सएप में बच्चे लोग कि आपका कुछ बायो रखते हैं सब अपने अपने।
जी।
मेरा बायो है, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगी राहें बाहर।
वाह, बहुत ही
तो ये एक गाना जो मैंने सुना था, <clears throat> इसकी दो पंक्तियां गुनगुनाता हूँ, क्षमा कीजिएगा आज <clears throat> गले से आवाज़ बड़ी कठिन से निकलेगी।
बिल्कुल सर।
मैं बस पहली पंक्ति गाऊंगा तो आप सुन लीजिएगा। <clears throat> रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे राहें बहार के। ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही।
वाह, क्या बात है सर, बहुत बहुत ही खूबसूरती से आपने इस जो जो गीत आपने गुनगुनाया उस गीत को तो आपने खूबसूरती से गाया ही है, लेकिन उसके पीछे की भावना भी बहुत सुंदर तरीके से बयां करती है।
Thank you.
जो आपका अब तक का जो सफर रहा है, मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं वो इस गीत को काफी कोरिलेट करता होगा।
जी।
डॉक्टर साहब, चलते चलते एक स्वस्थ जीवन की जो हम कामना करता है, हमारे दर, करते हैं, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे, एक डॉक्टर के रूप में आप उन्हें क्या सलाह देना चाहेंगे कि स्वस्थ जीवन हम कैसे जी सकते हैं?
अम, मैं तो समझता हूँ कि जो अ, एक पिक्चर थी थ्री इडियट्स,
जी।
जिसमें एक सेंटेंस बार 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 बोला जाता था, ऑल इज वेल। तो कैसा है, जब आप एक पिक्चर देखते हैं तो आपको लगता है ये एक डायलॉग है, पर अगर आप उसके थोड़ा सा जाके अंदर सोचेंगे तो ये इसके पीछे तीन लाइन के पीछे बहुत बड़ा महत्व है। अगर हम अपने आप को यह सांत्वना दे सकते हैं कि ऑल इज वेल, कितनी भी कठिनाई रहे, तो मुझे लगता है हम अधिकतर अड़चने पार कर पाएंगे। और अगर हमारे हार्ट को स्ट्रेस फ्री रखना है तो कहीं ना कहीं हमको अपने मन को ये मनाना जरूरी है कि हम हर जो जिंदगी की अड़चन आती है उसके पीछे हम स्ट्रेस लेके ना बैठ जाएं।
बिल्कुल सही बात कही सर आपने। मैं दर्शकों को भी बताना चाहूंगा कि देखिए, बीमारियों को हम टालने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन जब वो टाली नहीं जाती तो हम एक सुरक्षित हाथ चाहते हैं, एक ऐसा आधार चाहते हैं जो हमें विश्वास दिलाए कि हाँ अब आप सेफ हैं। ऐसी सुविधा यहाँ पर देता है आपको कार्डियन हॉस्पिटल, जहां पर डॉक्टर निकुंज पवार हैं आपकी सेवा करने के लिए। और मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा। और एक बात मैं उनको जाते जाते जरूर करना चाहूंगा, नमस्कार की जगह ऑल इज वेल.
All is well.